हेलो गाइस, मैं हूं भीम और आप देख रहे हैं tricky number one. तो tricky number one में स्वागत है हर गृहिणी का, हर भाई का, हर बंधु का, जो भी मेरे अपने हैं, जितने भी यूट्यूब परिवार हैं, सभी का स्वागत, अभिनंदन, वंदन है। तो आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए प्रैक्टिस से रिलेटेड है और आपको हम बताएंगे कि कितना नंबर आप पाएंगे तो पास कहलाएंगे और कितना परसेंट नंबर आएगा तो आपका पास हो जाएंगे। यानी कहने का मतलब आपके मार्कशीट पर पास कब लिखेगा, इस चीज़ को हम बताएंगे। साथ में आपको कम से कम 40 से 50 प्रैक्टिस के प्रश्न देंगे जो आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। तो चलिए गाइस, वीडियो को शुरू करते हैं और जितने भी रोचक प्रश्न हैं सबको पढ़ते हैं। और एक चीज़ बता दें, मैंने संडे को लाइव वार्ता किया था तो उसमें काफ़ी कमेंट्स आए थे कि सर तैयारी कैसे करें, किस बुक से पढ़ें। तो इन सब चीज़ों के लिए मैं आपको बता दूं, अगर आप बुक लेना चाहते हैं तो आपको मार्केट से मिल जाएगा। बैंकिंग तैयारी की कोई भी बुक ले, ले सकते हैं, क्योंकि जो iibf exam कराता है वो आपसे बैंकिंग रिलेटेड क्वेश्चन ही पूछता है। और मैं बता दूं, ऑलरेडी चैनल पर इतने वीडियो मैंने बना दिए हैं प्रैक्टिस के, अगर आप उतना देख लेते हैं तो उतना काफ़ी है, किताब की कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा। और साथ में आज की जो जितनी भी क्वेश्चन हैं सभी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मैंने कवर करने की कोशिश की है जितने भी क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे एग्जाम में। सो गाइस, वीडियो को शुरू करते हैं और आप इन सभी क्वेश्चनों को एक से दो बार देखें और वीडियो को डाउनलोड कर लें अपने मोबाइल में और ऐसे चलने दें, जो भी काम करें सुनते रहें, दो तीन बार सुनेंगे, सभी क्वेश्चन बहुत ही ईजी हैं, सभी याद हो जाएंगे और क्वेश्चन आपके यहीं से पूछे जाएंगे। सो गाइस, वीडियो को शुरू कर लेते हैं। Welcome back guys, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल tricky number one पर। तो आप देख पा रहे हैं 80 नंबर से क्वेश्चन शुरू होंगे और इसके पहले जितने भी क्वेश्चन हैं मैंने ऑलरेडी करा चुके हैं और करीब मैंने 5-6 प्रेक्टिस सेट ऑलरेडी चैनल पर अपलोड किए हैं। और ये जितने भी क्वेश्चन आज कलेक्ट किया हूँ ये सभी अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण है। और जैसा कि हमने आपको बताया कि इन्फॉर्मेशन के लिए मैं आपको अभी बताऊंगा कि आपको कितने नंबर चाहिए और कितने नंबर का प्रश्न आएगा, कितना परसेंट आपका रिजल्ट आएगा तो आपके मार्कशीट पर पास लिखा होगा। क्योंकि भाई अगर आप पास नहीं होंगे तो आपसे सीधे सीधे गवर्नमेंट से ये बोल रही है कि जो पास होगा एग्जाम में उसी को तैनाती पर रखेगी। उसके बाद चाहे आपकी ट्रेनिंग हुई हो या फिर आप शॉर्ट लिस्ट हुई हो, कुछ भी हुआ हो उससे कोई मतलब नहीं, आपको हटा देगी, क्योंकि इसके पहले ऑलरेडी दो लोगों को आपको वेटिंग में रखी है। तो यानी मेहनत करिए, बहुत ही सभी सवाल जितने हैं सिर्फ एक ही क्षेत्र से हैं और कुछ नहीं। अभी आप देखेंगे सभी बहुत ईजिली सवाल हैं। और अगर आप bc sakhi की इन्फॉर्मेशन के लिए और अधिक जानकारी चाहते हैं तो tricky number one पर ऑलरेडी पहले से ही बहुत सारे वीडियो हैं, आप देखकर समझ सकते हैं bc sakhi क्या है और फिर आपको bc sakhi की आवेदन के लिए फॉर्म कब मिलेगा, सारे इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी सभी सभी कहीं ना कहीं किसी वीडियो में। तो यहाँ पर क्वेश्चन शुरू कर लेते हैं और आपके डेस्कटॉप पर क्वेश्चन आ चुका है। तो पहला क्वेश्चन देख लेते हैं।
क्वेश्चन शुरू करने से पहले आपको बता दें कि इसमें चार विकल्प दिए हुए हैं, लेकिन चार विकल्प पढ़ने का मतलब है कि टाइम ज़्यादा लगेगा। मैं डायरेक्टली आंसर पढ़ने चलूँगा और जितने भी हरी हरे रंग के जो ब्लैंक्स हैं, जो गोले हैं, वो आपके डायरेक्टली उत्तर हैं, आंसर हैं। मैं हमने ऐसा इसलिए किया है ताकि आप समझ पाएँ, देखते ही समझ जाएँ कि इसका आंसर कौन सा है। तो पहला क्वेश्चन देख लेते हैं कि तीस हज़ार की P M J D Y जीवन बीमा किसके मतलब किस योजना के अंतर्गत आती है। तो यहाँ पर जितने योजना दिए गए हैं विकल्प ए बी सी में सभी योजना के अंतर्गत आती है, यानी कि विकल्प number D is the right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपका नेक्स्ट है पी एम एम वाई जो है किसके लिए खड़ा है, तो ये आपका प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के लिए खड़ा है, यानी कि विकल्प नंबर आपका B is the right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट आपका है कि पी एम एम वाई के तहत अधिकतम ऋण राशि क्या उपलब्ध है। तो आपका जो अधिकतम ऋण राशि है पी एम एम वाई के तहत ये भैया दस लाख रुपए है, यानी कि B is the right answer. Next question देखते हैं। आपका नेक्स्ट है शिशु श्रेणी के तहत कितना ऋण लिया जा सकता है, ये बताना आपको। तो आपका भैया आंसर हो जाएगा बी, यानी कि बी यानी कि आपका हो जाएगा पचास हज़ार, यानी कि B is the right answer. यानी कि आपको बता दें जितने भी क्वेश्चन हैं सभी हरे कलर में आपको दिख रहे होंगे, ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं, बस डायरेक्टली प्रश्न पढ़ो, उसका उत्तर देखो, आपको सही उत्तर से मतलब है, गलत क्या लिखा गया उस पर ध्यान देने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो पाँच लाख का ऋण किस श्रेणी के अंतर्गत आता है, ये चीज़ आपको बताना है। तो जो पाँच लाख का ऋण होता है ये भैया किशोर के अंतर्गत आता है, यानी कि किशोर ऋण जो होता है वहाँ पर पाँच लाख है। और शिशु लोन, लोन या ऋण आपको देख पा रहे हैं, क्वेश्चन आपको मिला है कि पचास हज़ार तक ही होता है शिशु लोन। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। एक ऐसा कौन सा उद्देश्य है जिसके लिए मुद्रा लोन का लाभ से संबंधित किसी भी गतिविधि पर ले जाने के लिए जा लिया जा सकता है? तो ये आपका हो जाएगा विनिर्माण, प्रसंस्करण, व्यापार सेवाएं, यानी कि विकल्प number A is the right answer हो जाएगा ये वाला क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि P M M Y loan किस उद्देश्य के लिए दिया जाता है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा बंधु A is the right answer, यानी कि आय सृजन प्रयोजन के लिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। जितने भी क्वेश्चन है सभी अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप देखकर खुद समझ सकते हैं, ज़्यादा कहने की ज़रूरत नहीं है। तो पी एम एम वाई के तहत एम एस ई के लिए ऋण जो है प्राप्त करने के लिए बैंकों के साथ रखी जाने वाली संपार्श्विक और प्रतिभूतियां क्या हैं? तो यानी कि आपका विकल्प नंबर गा इज़ द राइट आंसर, यानी कि इसको सी भी बोल सकते हैं, तो कहीं पर गा होता है, सी होता है, कहीं पर तीन लिखा होता है, जो भी मतलब उससे नहीं है, डायरेक्टली आप उत्तर समझिए। तो यानी कि एन आई एल से संबंधित होता है। चलिए आगे देखते हैं, नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपका है कि पी एम एम वाई ऋण का लाभ उठाने वाला हो सकता है, तो कौन हो सकता है? कोई भी भारतीय नागरिक हो सकता है, भारत में नियमित कोई भी फॉर्म, बॉडी, करस्पॉन्डिंग कंपनी या कोई अन्य संस्था का व्यक्ति हो सकता है, यानी कि विकल्प नंबर गा इज द राइट आंसर, यानी कि आपका हो जाएगा दोनों। जी बिल्कुल, आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जहां पर पीएमवाई लोन लिया जा सकता है, तो कहां पर लिया जा सकता है? एक सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक, निजी क्षेत्र के बैंक, विदेशी बैंक, सहकारी बैंक, आरआरबी, एनबीएफ और एमएमएफआई, यानी कि आपका इतने स्थानों पर लोन लिया जा सकता है। तो विकल्प number A is the right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट आपका है बंधु कि जो है आपके सामने विकल्प ऑलरेडी आ चुका है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पीएमएमवाई लोन किस बैंक से लिया जा सकता है। तो विकल्प आपके सामने मैं लाने की कोशिश करूंगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यानी कि आपका हो जाएगा C is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है कि पीएमएमवाई के जो ऋण के तहत मुद्रा की भूमिका क्या है? तो जो मुद्रा की भूमिका होती है यानी कि खा इज द राइट आंसर हो जाएगा। पुनर्वित्त एजेंसी के रूप में कार्य करता है और सभी बैंकों, एनबीएफसी, एमएफआई को ग्राहक की आवश्यकता के अनुसार पीएमएमवाई ऋण की विभिन्न श्रेणियों के तहत आगे उधार देने के लिए कार्रवाई करता है। तो यानी विकल्प इज द कौन सा भैया, खा इज द राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। उधारकर्ता मतलब उधार जो करता होता है वो मुद्रा कार्ड, यहाँ पर आप देखिए बारह नंबर का क्वेश्चन है कि उधारकर्ता मुद्रा कार्ड के साथ परेशानी मुक्त और लचीले तरीके से क्रेडिट का लाभ उठा सकते हैं, जो कि जो कि क्या, जो कि आपका स्वीकृत सीमा के साथ डेबिट कार्ड हो। तो यानी कि A is the right answer, यानी कि का वाला विकल्प आपका सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, तेरह पर आपका है मुद्रा कार्ड एक डेबिट कार्ड है जिस पर भुगतान प्लेटफॉर्म्स है। तो भुगतान प्लेटफॉर्म्स क्या है भैया, रुपे, रुपे यानी कि वीज़ा। तो यानी कहने का मतलब ये हुआ कि आपका विकल्प number A is the right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, मुद्रा कार्ड का उपयोग है, तो इसका उपयोग जो है कैसे किया जाता है? तो इसका उपयोग इससे भी किया जाता है और इससे भी किया जाता है, यानी कि विकल्प इज द राइट आंसर हो जाएगा। एटीएम या बिजनेस करस्पॉन्डेंट से नगद आहरण करके और पॉइंट ऑफ सेल यानी कि पीओएस मशीन के द्वारा भी किया जा सकता है। तो इसी वजह से विकल्प दोनों सही हो जाएंगे, यानी कि गा is the right answer. Next आपका है कि ग्राहक को मुद्रा कार्ड कौन जारी करता है? तो भैया बैंक सीधे या एमएफआई के साथ मिलकर जो है जारी कर लेता है। नेक्स्ट आपका है कि पीएमवाई ऋण जो है लागू होता है, तो ये पूरे भारत में किसी भी बैंक पर लागू होता है। चलिए कलर में थोड़ा सा चेंज करने की कोशिश करूंगा ताकि और भी अट्रैक्टिंग लगे। ये लीजिए, मैं कलर चेंज कर दिया, अब ये वाला कलर लगेगा। चलिए आगे देख लेते हैं, सत्रह नंबर का क्वेश्चन है आपके सामने होम स्क्रीन पर कि बैंक एनबीएफसी एम एफ आई द्वारा उधारकर्ताओं के लिए P M M Y ऋण की ब्याज दरें क्या हैं? तो आपकी जो ब्याज दरें होती हैं उधार देने वाले बैंकों एन बी एफ सी और एम एम आई द्वारा तय की गई उचित दरों से जो समग्र आर बी आई दिशा निर्देशों के लिए भीतर होनी चाहिए, यानी कि विकल्प इज द ए आपका ये वाला राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पी एम एम वाई किस ऋण कार्यकाल के लिए प्रदान किए जाते हैं? तो आपका विकल्प हो जाएगा सी वाला राइट आंसर, यानी कि वर्ष में और दो साल में दोनों में। बिल्कुल बिल्कुल आगे बढ़ते हैं। चलिए जितने भी क्वेश्चन थे आपको कवर कराने की कोशिश की है हमने। ये ट्वेंटी नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, जो भी क्वेश्चन है सभी कवर कराएंगे, बस ज़रूरत है कि आप कितना जो है ध्यान देते हैं, कितनी बार देखते हैं, डिपेंड ये आप पर करता है। और सभी क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ बैंक से है, मुद्रा से, लोन से, क्रेडिट कार्ड से, डेबिट कार्ड से, यही सब। और लगभग बेसिकली आधी जो क्वेश्चन है आप तो जानते हैं पहले से, और दूसरी बात जो ट्रेनिंग्स होगी आपको वहाँ आधी बता दी जाएगी, और थोड़ा बहुत अगर आप वीडियो एक दो बार देख लेंगे, रिवीजन कर लेंगे तो कोई दिक्कत होने की बात ही नहीं है। सो गाइज बातें समझ गए होंगे। और सो गाइज बीस नंबर का क्वेश्चन देख लेते हैं। जैसे कि लिखा है, मुद्रा के तहत ऋण प्राप्त करने के लिए कौन से दस्तावेज प्रस्तुत करने की आवश्यकता होती है, मतलब क्या कागजात आपके पास होनी चाहिए। ये वाला क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन आपके मानक ऋण आवेदन पत्र होना चाहिए, के वाई सी और अन्य दस्तावेज के रूप में आपके बैंक में एन बी एफ सी होनी चाहिए, एम एफ आई के अतिरिक्त दिशा निर्देशों को की जो आवश्यकता है वो पूरी होनी चाहिए, तभी आपको लोन मिल सकता है। यानी कि उपरोक्त दोनों, ये वाला ये वाला दोनों विकल्प सही होने हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर दोनों में से कोई भी दे देता है तो आप किसी भी विकल्प को सही कर सकते हैं। इस सीरीज में आपको लगभग तीस प्रश्न मिलेंगे, जो आज का ये सीरीज है इसमें संभवतः तीस प्रश्न है। और आपको बता दें, आप कमेंट ज़रूर करिएगा कि ये प्रश्न आपके लेवल के हैं या नहीं, प्लीज़ हमें बताइएगा। हमने पूरी प्रयत्न की है और जो पूछते हैं वही क्वेश्चन आपको चुनिंदा क्वेश्चन यहाँ पर ले आने की प्रयत्न किया गया है। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट, राष्ट्रीय स्तर पर पी एम एम वाई प्रगति के कार्यान्वयन की निगरानी कौन करता है? तो जो भैया कौन करता है? मुद्रा यानी कि वित्तीय सेवा विभाग करता है। तो विकल्प A is the right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है कि पी एम एम वाई जो ऋण पर अक्सर पूछे जाने वाले प्रश्न है, तो उधार देने, संस्थाओं, जनता की जानकारी और जहां कुछ भी उपलब्ध हो क्या है, तो भैया आपका मुद्रा वेबसाइट होता है जहां पर आपसे ये सब जानकारी ली जाती है। नेक्स्ट आपका है कि सूक्ष्म सूक्ष्म लघु उद्यमों को चलाने के जो आ, स्थापित करने के लिए नमूने परियोजना प्रोफाइल उपलब्ध होते हैं, तो कैसे होते हैं? वो मुद्रा वेबसाइट से होते हैं, यानी कि B is the right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है, मुद्रा की स्थापना किसके द्वारा की गई है? तो ये भारत सरकार द्वारा की गई है। मुद्रा की स्थापना ऐसे कोई नहीं कर सकता, इसको सिर्फ और सिर्फ भारत सरकार करती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। पच्चीस नंबर का क्वेश्चन है बैंक जो है N F F C M F I द्वारा स्वीकृत ऋणों को लघु व्यवसाय आय के लिए 10 लाख तक का या फिर उसके बाद पी एम एम वाई ऋण के रूप में जाना जाता है। तो कौन सा भैया है ये? आपका 8 अप्रैल 2015 को जाना जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट आपका है कि 26 नंबर का कि P M J D Y के तहत स्वीकृत ओवरड्राफ्ट सुविधा की राशि पी एम एम वाई के तहत मुद्रा ऋण के रूप में वर्गीकृत किया गया है। तो ये आपका ओवरड्राफ्ट सुविधा जो है ये 5000 पर उपलब्ध किया गया है, यानी आपका विकल्प number A is the right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित उधारकर्ताओं में से पी एम एम वाई के तहत मुद्रा ऋण प्राप्त करने के लिए कौन पात्र है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा छोटे फल विक्रेता और सब्जी विक्रेता, यानी कि C is the right answer. चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट है कि पी एम एम वाई के तहत स्वीकृत यानी कि वितरित किए गए कुल ऋण जो है बड़े पैमाने पर बैंकों द्वारा एन एफ एफ सी और एम एफ आई आम जनता की जानकारी के लिए सुलभ हैं। तो आपका कि, किस प्रकार से सुलभ है ये पूछ रहा है। तो जो मुद्रा पोर्टल है इस पे बहुत ज़्यादा सुलभ है। तो ये क्वेश्चन 28 नंबर का हो गया, संभवतः एक दो क्वेश्चन और होंगे। इसके बाद हम आपको बताएंगे कि कितना नंबर आपको लाना है और कितने नंबर के प्रश्न आते हैं और तभी आप पास कहलाएंगे और आपके रिजल्ट पे पास कैसे लिखिएगा। जी बिल्कुल सब कुछ इन्फॉर्मेशन है, बस वेलकम है सभी जितने भी हैं एवरीवन। बस ज़रूरत है कि आप वीडियो पूरा वॉच करें और जितनी भी इन्फॉर्मेशन है उसे ग्रहण करें। तो 29 नंबर का क्वेश्चन है, सभी पी एम वाई ऋणों को नियंत्रित किया जाएगा। मुद्रा द्वारा तैयार किए गए डी एफ एस रेटिंग एजेंसियां एम एफ आई एन और जो धन है सभी उदारताओं द्वारा गोद लेने के लिए अन्य हित कारकों को जो है परामर्श से क्या होता है, मुद्रा ऋण चार्ट तैयार किया जाता है, यानी कि आपका विकल्प नंबर खा, खा इज द राइट आंसर. इस सेशन का लास्ट और आखिरी क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन हैं सभी अपने आप में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। सो गाइज ये वाला क्वेश्चन कि भैया मुद्रा जो है योजना किस प्रकार एम एस ई व्यवसायों के लिए जो है सृजन उद्देश्य के तहत लागू होती है। तो ये आपका दोनों विकल्प सही हैं, ये वाला नई शुरुआत और विस्तार उन्नयन के लिए मौजूदा व्यवसाय, तो यानी विकल्प number C is the right answer हो जाएगा। अब आपको बता दें, अगर ये आप पीडीएफ चाहते हैं तो आपको सिंपली कुछ नहीं करना है, आपको मिलेगा भीमा चित्रा टेलीग्राम चैनल। आप भीमा चित्रा टेलीग्राम चैनल पर जुड़कर वहां पर कमेंट कर सकते हैं और अक्सर हम वहां पर जो पीडीएफ संबंधी जो भी इंफॉर्मेशन होती है पीडीएफ में होती है वहां पर अपलोड करते रहते हैं, बहुत सारे किए हैं, आप वहां से बड़े आराम से डाउनलोड कर सकते हैं। तो यानी कि भीमा चित्रा टेलीग्राम से जुड़िए और वहां पर जो भी इंफॉर्मेशन है, जो भी पीडीएफ है, आप उसको अपने मोबाइल में ले सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि हमने आपसे प्रॉमिस किया है इस वीडियो में कि हम आपको बताएंगे कि आपको iibf के कितने क्वेश्चन आएंगे और कितने प्रश्न आपको हल करने होंगे, कितने परसेंट पे आप पास होंगे।
तो सबसे पहली बात आप ये जान लीजिए कि आपको भैया सौ प्रश्न मिलेंगे। कितने मिलेंगे? सौ प्रश्न मिलेंगे। और आपको सौ प्रश्न में कितने लाने होंगे? पचास नंबर लाने होंगे। अगर आप पचास नंबर पाते हैं तो आपके मार्कशीट पर पास लिखा होगा, ठीक है। मैं आपको बता दूं तभी आपके मार्कशीट पर पास लिखा होगा। इसकी ऑलरेडी हमने वीडियो लाइव बनाई है और दिखाई है। मेरे एक मित्र थे, उन्होंने इकसठ नंबर हासिल किया था, इकसठ बाई हंड्रेड लिखा था। तो आपके मार्कशीट जो लिखा रहेगा वो लिखा रहेगा पचास अपान बोल सकते हैं या बटे बोल सकते हैं या बाई बोल सकते हैं। तो पचास बटे सौ लिखा रहेगा और आपके बगल में लिखा रहेगा पास क्वालिफाइड, ठीक है। अगर आप एक भी नंबर कम पाते हैं, मान लो आपने पाया उनचास बटे सौ, तो आप फेल हो जाएंगे और वहाँ पर आपको लिखेगा फेल। अब बात आती है परसेंट, कितने परसेंट की ज़रूरत है। तो आपको पचास परसेंट मार्क लाना ज़रूरी है, क्योंकि सौ का पचास परसेंट पचास होता है। तो आई होप आज की इन्फॉर्मेशन आपको बेहतर लगी होगी, ऐसा मैं उम्मीद करता हूँ। आगे मैं आप लोगों के लिए और भी रुचकर इन्फॉर्मेशन लाने के लिए प्रयास करूंगा, प्रयत्न करूंगा। आपका जो लाइक है, वन लाइक वन सब्सक्राइबर हमारे लिए डबल एनर्जी के समान है। सो प्लीज़ चैनल पे नए हो तो लाइक कर दो, सब्सक्राइब भी कर लो, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लो, ताकि ऐसी वीडियो जो आपके हित में हो आप तक पहुंचती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें, जय हिंद।